हेलो फ्रेंद्स आज हम यह रड़ा डिजाइन बनाएंगे तो यह डिजाइन कैसे बनाया है तो इस व्यूडियो में आपको यह डिजाइन बताऊंगे बैक साइड से ऐसे बनेगा यह से हमें जो यह हमारा डिजाइन बनाए यह बारा के फंदों पर बना है और तीन उल्टे इदर तीन इदर उल्टे और दो ऐस्टीज के फंदे हमें लिए हैं तो यह बीस फंदों बना है जब भी आप डिजाइन बनाओ तो बारा ये वले फंदे और तीन फंदे ये तीन फंदे हैं आप इस हिसाब से इस डिजान के लिए फंदे ले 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 अगर आपको ये डिजान अच्छा लगात हो तो लाइक, शेयर, कमेंट जुरूर किया करें तो इस डिजान को बनाना हम स्टार्ट करते हैं हमारे 12 हमने जेन के लिए है और तीन-फंदे हमने उल्टे बनाने के लिए हैं और दो-10 ऐस टिज के फंदे लिए है आप इसह साब से इसे फंदों को ले लेंगे पहला-फंदा हमारे स्टिज का दूसरा फंद तीन फंद हम उल्टे बनाएंगे धागा दूस तरफ कर लेंगे बारा फंद हम सीधे बना लेंगे एक, दो, तीन, च्यार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और ये बारा फंद हमने सीधे बना लेंगे अब तीन फंद है रूटे बना लेंगे एक, दो, तीन फंद हमने सीधे यहां और फंद हमने यहां पर सीधे हो जाएंगे तो पहला फंदा एस्टिश का तो उसके बाद तीन फंदे हमने उल्टे बनाए है तब यहां पर तीन फंदे यह सीधे बन जाएंगे एक दो ये तीं दाग अपने तरव ये 12 अपन्दय हमने सीधे बुनने है थे साइड से तो उल्टी साइड में अभी है उल्टे बन जायेंगे तो जितनी भी सलाई हमरी ऐसी ही बनेंगे उल्टी सलाई हम बनाए रहे हैं यह सब भी ऐसी बनेंगे तीन उल्टे बारा जो बनाए है हमने बारा सीधे और तीन उल्टे बनाए सीधी साइड से उल्टी साइड में तीन सीधे बन जाएंगे बारा उल्टे बन जाएंगे, अब ये तीन हमेरे इदर उल्टे थे, सिर्डी साइड में, तब उल्टी साइड में सीध्य हो जाएंगे, एस्टिच का वो उल्टा बन जाएगा, अब हम सिर्डी साइड पे आ गए हैं, पहला फंदा एस्टिच का, उसके बाद अपने दर्फ करके, तीन फंदे उल्टे बना लेंगे, तो ऐसी हमें छे रो बनानी हैं, तीन सलाई हैं हमने बना ली हैं, तीन और बना लेंगे, तो बारा फंदे बना लेती हूं, तीकि छे सलाई में बना लूँ, फिर उसके बाद मैं आपको डिजैन को बताऊंगे, अपने तरफ कर लेंगे, तीन उल्टे, जो उल्टी सलाई हैं हमारी हो, जैसे मैंने आपको बताई है, वैसे ही बनानी है, जो उल्टी सलाई बना कर, फिर मैं आपको पांच में सलाई बताती हूं, अब हम पांच में सलाई पर आगे, पांच में सलाई हैं हमारी पहली सलाई रही बनेगी कि इन संदे में उल्टे बना लेंगे अधागा दूसरों कर लेंगे 12 सीधे बना लेंगे तो पूरी रो मनाकर और छटी रो बनाकर में उल्टी तो सात्मी रो पे आप बो डिजायन बताऊंगी तब तक मैं ये पूरी कर लूँ हम साथ मी रोपे आ गए हैं तो पहला फंद हम ऐसे उतार लेंगे तो तीन फंदे उल्टे बुलनेंगे पहले एक दो और ये तीन अब इन अमरे छे छे फंदों पर ये डियान बनेगा बारा फंदे ये तो तीन फंदे पहले हम उतार लेंगे एक दो और ये तीन फंदे हम उतार लेंगे और तीन फंदों को सीधा बुलेंगे जाकर दूस तरफ लेंगे इन तीन फंदों को सीधा बुलेंगे दो और ये तीन और इन तीन फंदों को भी यहां ले आएंगे एक दो और ये तीन अब इन तीन फंदों को सिधा बोल लेंगे एक दो और ये तीन अब इन तीन फंदों को उतार लेंगे एक दो और ये तीन इस लाई को आगे ही रखेंगे पहले पीछे वाली ये तीन फंदे सीधे बोल लेंगे एक ये दो और ये तीन एक दो ये तीन इसमें ले लेंगे अब इन तीन फंदों को सिधा बोल लेंगे एक दो ये तीन दागा पर तरफ कर लेंगे एक दो तीन लगा दूसरी करके तीन साथ में सिलाई पर हमारा डिजयन बन गया है अब आठ में सिलाई बनाकर फिर में आपको बताती हो आगे है अब हम 9 शाई पर आगए है 9 शाय भी हमें जैसे तीन शाय बनाई। बनाई है तीन साई में ऐसे ही तीन सीधी और तीन ऊल्टी शाई। छैसाई निकालकर फिर मैं आपको आगे डिजाई बताती हूं एक ब़र अब बद बता देती हूं कैसे बनाना है तीन उल्टे बारा सीधे ऐसे ही हमें 6 लाई निकाल लेनी है तो मैं 6 लाई निकाल लू फिर मैं आपको आगे डिजान बताती हूं जैसे यह 6 लाई निकाल कर मैं उन्म साथमी बनाया था वैसे ही 6 लाई निकाल कर साथमी में आपको डिजान बताऊंगे तो च्छे स्लाई मैंने ये बना ली है अब मैं आपको अगे बताती हूं कि पहले स्टिच का है कि तीन फंदे उल्टे कि तीन फंदों को उतार लेंगे पर इन तीन फंदों को सिधा बोलें धागा दूस तरफ कर लेंगे इन तीन फंदों को सिधा बोलेंगे कि एक दो दीए तीन फंदों को इसलाई में ले लेंगे एक दो दीए तीन अब तीन फंदों को सिधा बोल लेंगे एक दो तीन धगा दुस्तरा फिर रहने देंगे फिर तीन फंदे उतार लेंगे एक दो तीन धगा अपनी दुस्तरा फिर रखेंगे इन तीन फंदों को सिधा बोल लेंगे एक, दो, तीन, इन तीन फंदों को इस लाए में ले लेंगे, एक, दो, और ये तीन, एक, दो, तीन, डगा आप दरफ कर लेंगे, एक, दो, तीन उल्टे, एस्टीच का, तो उल्टीच लाइन कालके आपको बताती हूँ, तो ये डिजैन ऐसे बनेगा, इसी तरफ चै आप बनाती हूए, और साथ मी में बदलों को, जो फंदें उनका हैरे बदल कर लेंगे, तो ये डिजैन ऐसे बनता जाएगा, तो आपको ये डिजैन कैसा लगा, तो लाइक, शेयर, कमेंट जूरूर करें, थैंक यू,